गुरु जी लड़के को मंगल है क्या करा जाए खुछ मत करो प्रदोस के व्रतों में वर्णन किया गया है की रवी का प्रदोस भॉम का प्रदोस नंगल का प्रदोस बुद का प्रदोस गुरु का प्रदोस शुकर का प्रदोस शनी का प्रदोस जो प्रदोस पढ़ते हैं पूरे महिनों में पूरे वर्ष में मंगल का प्रदोस निकाल कर रखलो कि मंगल का प्रदोस इस दिन पढ़ रहा है मंगल की त्रियोध शीति थी पढ़ रही है प्रदोश ब्रक मंगल बार का पढ़ रहा है और जिन लड़का लड़की को मंगल होते हैं जिन कन्या और वरको मंगल होते हैं केवल संकर भगवान के मंदर में जाकर चौमुखी दिया, चार बत्ती का दिया, आटे का उसमें घी डालकर लड़की शंकर भगवान के मंदिर में मात्र साथ बार शंकर पे से उतार कर, तीन बार सुताह उतार कर शिव के मंदिर में रख देती है, उसका मंगल आड़े आता ही नहीं है, मंगल नहीं आता समय मंगलत प्रदोश वृत का इतना महत्व है महाराथ यह प्रदोश वृत होता क्या है प्रदोश वृत का महत्व क्या है श्यू महापुरान की कथा करती है शंकर भगवान का प्रदोश का वृत अर्थात चंद्र देव को जो च्छै रोग हो गया बिमार प चंद्र को शंकर भगवान के पूजन का विधान बताया और पूजन करते करते त्रियो दशी तिथी आ गई जिस त्रियो दशी के दिन चंद्र देव ने सुवे से शाम तक कुछ नहीं खाया शाम के समय सूर्य अस्त के पहले चंद्रदेव ने इसनान किया स्वेत वस्त्र धारण करे और स्वेत वस्त्र धारण करकर चंद्रदेव शंकर के शिवलिंग की पूजन करने बेड़ गए शंकर भगवान के शिवलिंग की पूजन जब चंद्रदेव ने करी हाथ में अक्षत लेकर चंद्रदेव ने शंकर को समर्पित करे ओम उमापती नमा कहकर जब चंद्रदेव को चंद्रदेव ने शिव को समर्पित करे भगवान चंकर त्रियो दशी के दिन प्रदोश समय मे प्रगठ हो गए और प्रगठ हो कर बोले एए चंद्र तुमने आज मेरा अनुधन किया है आज मेरा इस्मरण किया है जाओ आज त्रेयों दशी के दिन प्रदोश काल में मैं तुमारे शरीर को स्वस्त करता हूं तब से ये प्रदोश व्रत प्रारम हुआ है किस किस ने करा है प्रदोश व्रत भगवान विश्णू ने करा था जब घोड़े का मू लगा हाईगरी बहुता लचमी जी हस दी थी तो घोड़े का मू भगवान विश्णू का लगा तब भगवान विश्णू ने प्रदोश व्रत करा था बगवाने विष्ण प्रदोश वरत 11.26